तो फ्रेंड्स, पिछली बार की तरह ये वीडियो भी एक फ़ैन डिमांडेड कंपैरिजन वीडियो है जिसे कमेंट किया है एचपी गेमिंग ने। तो देखते हैं आज उनका कंपैरिजन। यहाँ पे Snapdragon 4 Gen 2 versus Snapdragon 665 का कंपैरिजन करना है मुझे, एंड मैं बताऊंगा कि कौन सा प्रोसेसर बेटर है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आए क्यों बेटर हुआ जो भी प्रोसेसर हो, विनर हुआ। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन अनाउंस डेट के साथ। स्नैपड्रैगन अनाउंस किया गया था, मतलब 4Gen2 अनाउंस किया गया था जून 2023 में, 665 अनाउंस किया गया था अप्रैल 2019 में। क्लास की बात करें तो दोनों ही प्रोसेसर मिड रेंज में आते हैं एंड मॉडल नंबर में 4Gen2 का मॉडल नंबर है S M four four five zero, six sixty five का मॉडल नंबर है S M six one two five. T D P की बात करें तो जिसका जितना हाई वो टीडीपी उतना परफॉर्मेंस बढ़ेगा, लेकिन उसके साथ साथ बैटरी ड्रेन एंड हीटिंग का इशू आता है। तो यहाँ पे Snapdragon 4 Gen 2 4 watt based है एंड 665 5 what based है। एंड आर्किटेक्चर की बात करें तो दोनों जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। 4Gen2 में मिलेगा 2 कोर 2.2 पे क्लॉक कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट, बाकी 6 कोर जो है 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव है। वहीं पे Snapdragon 665 में 4 core 2 gigahertz clock Cortex A seventy three and 4 core 1.8 gigahertz clock Cortex A fifty three दिए गए हैं। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में Snapdragon 4 Gen 2 definitely better होगा because में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का सपोर्ट दिया गया है। लेकिन यहाँ पे जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी थ्री है 665 में वो 4 है, तो यहाँ से परफॉर्मेंस थोड़ी बढ़ जाएगी Snapdragon 665 की, अगर इसमें 2 कोर दिया गया होता तब। तो इसका मतलब Snapdragon 665 परफॉर्मेंस के मामले में भी अच्छा है। लास्ट में कंक्लूजन में बताऊंगा कितना बेटर हुआ Snapdragon 665। एंड यहाँ पे फ्रीक्वेंसी स्पीड की बात करें तो स्नैपड्रैगन 2200 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आता है एंड यहाँ पे Snapdragon 665 2000 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आएगा। तो थोड़ा सा बेटर है 4Gen2 and 65 थोड़ा सा पीछे है 0.2 गीगाहर्ट्ज़ के साथ। एंड फैब्रिकेशन की बात करूँ तो जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर होता है वो। तो यहाँ पे Snapdragon 4 Gen 2 4 nanometer Samsung based technology के साथ है, मतलब काफ़ी बेटर हो जाएगा ये। And 665 11 nanometer Samsung based technology के साथ है, तो यहाँ पे आपकी battery drain and power efficiency थोड़ी कम देखने को मिलेगी 4Gen2 के कंपेरिजन में। ग्राफिक्स की बात की तो ग्राफिक्स के मामले में दोनों ही प्रोसेसर थोड़े कमजोर प्रोसेसर हैं। 4Gen2 में एडनो 613 दिया गया है जो कि इसके प्रीवियस वर्जन 4Gen1 से वीक है एंड यहाँ पे इसका आर्किटेक्चर एडनो 600 है। 665 में एडनो 610 का सपोर्ट दिया गया है, इसका आर्किटेक्चर एडनो 600 है। तो बेटर ग्राफिक्स अभी के लिए 4Gen2 में देखने को मिलेगी। तो देखते हैं आगे इन गेम ग्राफिक्स सपोर्ट क्या रहता है। एंड यहाँ पे बात करें फ्रीक्वेंसी स्पीड की तो 4Gen2 955 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आता है एंड जो यहाँ पे 665 है वो भी 950 के साथ आता है, तो दोनों की फ्रीक्वेंसी भी आपको सिमिलर से ही देखने को मिलेगी। नेक्स्ट अब बात की जाए यहाँ पे आपको स्पीड की, मतलब फ्लॉप्स की, तो floating point operation per second की स्नैपड्रैगन जो देखने को मिलेगा 450 प्लस रहेगा इसका एंड स्नैपड्रैगन का मतलब 665 का 243 गीगा फ्लॉप्स स्पीड रहेगा।
मेमोरी टाइप सपोर्ट में दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर हैं, L P D D R four X का सपोर्ट करेंगे यहाँ पे, लेकिन रैम फ्रिक्वेंसी का डिफरेंस देखने को मिलेगा। इन फोन में बात कर रहा हूँ, जो 4Gen2 है फोन में आपको Redmi 12 and Poco M6 Pro में L P D D R four X का ही सपोर्ट दिया गया है। और इसकी फ्रीक्वेंसी क्लॉक है two thousand one hundred thirty three megahertz पे, जबकि 665 में भी L P D D R four X का मैक्सिमम सपोर्ट दिया गया है, लेकिन इसकी रैम फ्रिक्वेंसी मैक्सिमम क्लॉक हो सकती है one thousand eight hundred and sixty six megahertz पे। लेकिन यहाँ पे 4Gen2 का maximum support L P D D R five का है एंड इसकी रैम फ्रिक्वेंसी भी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ तक जा सकती है। स्टोरेज टाइप सपोर्ट में Snapdragon 4 Gen 2 maximum U F S three point one का सपोर्ट कर सकता है, लेकिन फ़ोन में आपको U F S two point two का सपोर्ट दिया गया है। एंड यहाँ पे जो 665 है इसमें मैक्सिमम U F S two point one का सपोर्ट दिया गया है, लेकिन यहाँ पे आपको जो अलग अलग फ़ोन देखने को मिला है तो मैंने इस बार रेड रियलमी 5 को कंसिडर किया है जिसमें ई एम एम सी सपोर्ट मिलता है। अब बात करें यहाँ पे गेमिंग की, तो गेमिंग में स्नैपड्रैगन का डेटा मैंने Redmi 12 5G से लिया है, स्नैपड्रैगन का डेटा रियलमी के 5 से लिया है। तो यहाँ पे मेरे पास 665 है, अभी तो Redmi 12 नहीं है मेरे पास। तो यहाँ पे बात करें फ्री फायर मैक्स की, तो यहाँ पे आपको जो सपोर्ट देखने को मिलेगा 4Gen2 में 40 का रहेगा maximum frame rate and graphics भी मैक्स के साथ हाई सपोर्ट मिल जाएगा, जबकि 665 में अल्ट्रा के साथ नॉर्मल का ही सपोर्ट मिलता है। एंड फ्री फायर की बात हो गई, बात करें यहाँ पे पबजी मोबाइल की, तो 40 40 सपोर्ट मिलेगा, दोनों प्रोसेसर में एच डी हाई का सपोर्ट मिलता है। कॉल ऑफ ड्यूटी में आपको स्नैपड्रैगन में सपोर्ट मिलेगा 40, उसके बाद मीडियम हाई, एंड 665 में 30 मीडियम हाई। 665 में आपको वेरी हाई के साथ वेरी हाई का भी सपोर्ट दिया गया है कॉल ऑफ ड्यूटी में। वैसे जो नॉर्मल सपोर्ट है 30 मीडियम हाई, ये मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। एंड अब बात करें यहाँ पे वीडियो कैप्चर की, तो 4Gen2 one K sixty F S support करता है, six sixty five four K at thirty F S का ऑप्शन में दिया गया है। वीडियो प्लेबैक भी ऐसे ही देखने को मिलेगा one K at sixty F P S, and यहाँ पे 665 में four K at thirty F S, मतलब वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक के मामले में 665 काफ़ी बेटर हुआ। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर हैं, two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels के साथ आते हैं, दोनों के पास एन पी यू भी दिए गए हैं। कनेक्टिविटी का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। 4Gen2 एक 5G processor है, जबकि 665 एक 4G processor है। एल टी कैट का भी डिफरेंस देखने को मिलेगा। 4Gen2 में एल टी कैट 18 आता है। एल टी कैट का मतलब है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन कैटेगरी 18, जितना हाई कैटेगरी रहेगा उतना बेटर आपकी स्पीड हो जाती है। एंड यहाँ पे जो 65 है इसमें एल टी कैटेगरी 13 दिया है, मतलब ये वर्जन है। एंड ब्लूटूथ की बात किया तो यहाँ पे जो 4Gen2 इसमें 5.2 मिलेगा एंड 665 में ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिलता है। तो कनेक्टिविटी के मामले में 4Gen2 definitely better. Wifi की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर में वाईफाई 5 का ही सपोर्ट आता है। अब बताता हूँ बेंचमार्क ताकि आपको आइडिया लगे। ये गीक बेंच 5 का स्कोर है। यहाँ पे सिंगल कोर परफॉर्मेंस की बात करें तो 4Gen2 का स्कोर 705 आएगा एंड 665 का स्कोर 311 आएगा, मतलब डिफरेंस काफ़ी हाई है। परफॉर्मेंस के मामले में 4Gen2 काफ़ी बेटर चला जाएगा। एंड यहाँ पे मल्टी कोर की बात करें तो मल्टी कोर में 4Gen2 का स्कोर 2000 आता है एंड 665 का स्कोर 1361 आता है। थोड़ा बहुत इंप्रूव हो जाता है साथ साथ, लेकिन यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस मेजर ड्रॉप देखने को मिलेगा वो 665 है।
अंतुतु बेंचमार्क की बात करें तो अंतुतु बेंचमार्क में यहाँ पे जो मैंने डेटा लिया है Snapdragon 4 Gen 2 का ये अंतुतु बेंचमार्क 10 से लिया है। वैसे इसका अगर 9 का स्कोर कंसीडर किया जाए तो 4 लाख क्लोज करेगा एंड 10 पे ये 4 लाख फोर्टी फाइव तक जाता है। वहीं पे 665 का ये अंतुतु वर्जन 9 का स्कोर है, ये 1,97,000 तक जाता है। बात करें थ्री डी बेंचमार्क स्कोर की, three D benchmark score graphics के लिए होता है तो 4 Gen 2 का स्कोर क्लोज रहेगा 700 के एंड 665 का रहेगा 262 के। मतलब यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी ओवरऑल एक बेटर परफॉर्मेंस ग्राफिक्स के भी मामले में Snapdragon 4 Gen 2 ही है। अब बताता हूँ कंक्लूजन कि आपको कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए। देखिए आपको पहले ही समझ में आ गया होगा 4 Gen 2 एक क्लियर विनर प्रोसेसर है, बट कितना डिफरेंस है ये मैं बताता हूँ। सीपीयू परफॉर्मेंस के मामले में Snapdragon 4 Gen 2 37 स्कोर करेगा एंड 665 जो है वो थर्टी ट्वेंटी थ्री स्कोर करेगा। मतलब यहाँ पे आपको डिफरेंस काफ़ी हाई देखने को मिलेगा परफॉर्मेंस के मामले में। ग्राफिक्स की बात करें तो ग्राफिक्स का Snapdragon 4 Gen 2 22 स्कोर करेगा एंड 665 12, मतलब यहाँ पे गेमिंग के भी मामले में 4 Gen 2 definitely better. Battery के मामले में तो यहाँ पे 4 Gen 2 डेफिनेटली बेटर है क्योंकि इसमें 92 स्कोर आता है एंड ये 4 नैनोमीटर सैमसंग बेस्ड टेक्नोलॉजी के साथ है। वहीं 665 11 नैनोमीटर सैमसंग बेस्ड टेक्नोलॉजी के साथ है, तो इसमें आपको थोड़ी बैटरी की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे बात करें Tech Room स्कोर की, तो जो 4 Gen 2 है मैं 41 स्कोर देता हूँ एंड 665 को 27 स्कोर देता हूँ। मतलब एक ओवरऑल बेटर प्रोसेसर 4 Gen 2 है। कुछ मामले में 665 भी बेटर है, जैसे इसका 4K का सपोर्ट, वो अभी जो प्रोसेसर आ रहा है उसमें 4K का सपोर्ट नहीं दिया जाता, 2K thirty P maximum आता है। तो आपको इन दोनों प्रोसेसर में से कौन सा प्रोसेसर पसंद आया जरूर बताइएगा। अगर आपको इन, इन दोनों प्रोसेसर में से कोई प्रोसेसर लेना है या फिर आप यूज़ कर रहे हैं तो भी बताइएगा, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.